इस्राइल और फिलिस्तीन के बीच युद्ध भयाबह हो गया है पिलिस्तिनी संगठन हमास और इस्राइल डिफेंस फोर्स के बीच जंग को एक सप्ता से ज्यादा हो गया है दुन और से दिल दहला देने वाली तस्वीरे सामने आ रही है रॉकेट मिसाइल बंबारी के बीच लाशों का अमबार लग गया है लेकिन युद्ध बढ़ता ही जा रहा है इस्राइल ने गाजा पटी में घुसकर हमास का खातमा करने का एलान कर दिया है एलान जंग के बाद इसराइल गाजा को तबह करने में जुटा है अब तक गाजा पर हवाई हमले किये जा रहे थे और बॉर्डल पर आतंकवादियों की गुस्पैट के खिलाफ पलटवार जारी था लेकिन अब युध में नया मोड आ गया है इसराइली सेना गाजा में खुस चुकी है और जमीनी जंग के लिए पूरी तरह तयार है इसराइल ने गाजा की जनता को भी महफूस जगह चले जाने का अलर्ट दे दिया है गाजा की बॉर्डर पर इसराइल डिफेंस फोर्स के टैंक तैनाथ हो गए है और धीरे धीरे ग्राउन फोर्सेस आगे बढ़ रही है इसराइली सेनिकों की कई टुकुडिया गाजा में खुस चुकी है और हमास के आतंकवादियों को नेस्तो नाबूत कर रही है आपको बता दे कि इसराइल की ग्राउन फोर्सेस ने गाजा में कई छापे मारे हैं सेना ने एक बयान जारी किया है जिसमें कहा गया ही कि इसराइल डिफेंस फोर्स ने आतंकवादियों और हत्यारों के शेत्र को साफ्ट करने के लिए गाजा पटी में रेड मारी है इन आपरेशनों के दोरान लापता व्यक्तियों का पता लगाने की कोशिश भी की गई है इसराइल के मुताबिक साथ ओक्टूबर को हमले के बाद सूफा में धाई सो लोगों को बंधत बना लिया गया था इसराइली सेना ने छापे मारी करते हुए उन्हें सुरक्षित बचा लिया है साथ ही हमास के साथ आतंक्यों को भी धेट कर दिया है जिसमें डिप्ती कमांडर मुहम्मद अबु अली भी पकड़ा गया थे ताजा अपडेट के मताबिक इसराइली फोर्सेस ने गाजा पट्टी में हमास के हवाई संभू के प्रमुख अबु मुराद को ही मार गिराया है अबु मुराद वही आतंकी है जिसने हमास पर पांच हजार रॉकेट के हमले के दौरान अपने लड़ाकों को निर्देशित किया था आईडियेफ का कहना है कि उसने अलग-अलग हमलों में हमास के कमांडों से सम्मंदित दरजनों ठिकानों को निशाना बना है जिन्होंने 7 अक्टूबर को इसरायल में घुस पेट की थी हमास के स्वास समंद्राइले ने कहा है कि गाजा पटि पर इसरायली हमलों में तीन सो से ज्यादा लोग मारे गए हैं इनमें सो से ज़्यादा बच्चे भी शामिल है जब कि एक हजार से ज़्यादा लोग खायर हो गए है। आपको बता दे कि गाजा पट्टी पर इस्राइली सीना के बीच संभावित जमीनी हमले की तयारियों के बीच इस्राइल के ब्रधान मंतरी बेंजामिन नेतन्याहू ने हमास को पूरी तरह नष्ट करने का संकल्प जताया है।